हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। रिलायंस फाउंडेशन स्कूल से शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन जारी हुआ था तो आवेदन फिर से जो है स्टार्ट कर दिए गए हैं। एनटीटी, पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी में सभी सब्जेक्ट की vacancy आई हुई है। सैलरी जो है काफ़ी अच्छी यहाँ पर रहने वाली है और आवास की सुविधा भी जो है यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगी, फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे। सभी राज्यों के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो सारी प्रोसेस जानेंगे कैसे जो है आवेदन करना है, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो सभी कैंडिडेट जो भी अप्लाई करना चाहते हैं अंत तक जो है वीडियो देखें ताकि सारी चीज़ें समझ में आ सकें। तो vacancy के नोटिफिकेशन को चेक करने के लिए करियर सेक्शन पर जो है क्लिक करना है और ये जो है आ, किस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ सबसे ऊपर है to apply for staff position please click here, ठीक है। तो इस पर क्लिक करके जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लेते हैं vacancy जो है कौन-कौन से सब्जेक्ट की है, क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं। सबसे पहले जो है assistant head mistress for pre primary and primary school के लिए पोस्ट ग्रेजुएट या फिर ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए बीएड के साथ में, और पाँच से लेकर सात साल का अनुभव भी चाहिए। पाँच साल का हो सकता है, छः साल का हो सकता है, सात साल का हो सकता है। प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए जो है बिल्कुल अनुभव नहीं मांग रहे हैं, केवल पोस्ट ग्रेजुएट या फिर ग्रेजुएट, और साथ में जो है आपके पास E C C E D N T T course किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पीआरटी मदर टीचर्स के लिए क्लास वन टू फोर के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर ग्रेजुएट के साथ में बीएड चाहिए। नेक्स्ट जो है टीजीटी में अभी जो है सभी सब्जेक्ट की vacancy है, आपका कोई भी सब्जेक्ट हो पोस्ट ग्रेजुएट या फिर ग्रेजुएट के साथ में बीएड होना चाहिए टीजीटी के लिए और पीजीटी के लिए, ठीक है। पीजीटी के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन कंपलसरी है और ग्रेजुएशन कंपलसरी है टीजीटी के लिए। एक्टिविटी टीचर्स में arts, craft, music, dance, drama teacher की vacancy है और यहाँ केवल पोस्ट ग्रेजुएशन मांग रहे हैं या फिर ग्रेजुएशन भी किया है तो भी एक्टिविटी टीचर्स के लिए अप्लाई कर पाएंगे। योगा टीचर की vacancy है, ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट के साथ में डिप्लोमा होना चाहिए योगा में। स्पेशल एजुकेटर के लिए भी जो है ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड स्पेशल एजुकेशन में मांगा गया है। नेक्स्ट करियर काउंसलर की vacancy है तो डिप्लोमा चाहिए करियर काउंसलिंग में। लाइब्रेरियन और असिस्टेंट लाइब्रेरियन के लिए पोस्ट ग्रेजुएट या ग्रेजुएशन चाहिए लाइब्रेरियन इंफॉर्मेशन साइंस में। असिस्टेंट IT manager की vacancy है तो आपका कंप्यूटर में जो है अनुभव भी चाहिए और डिप्लोमा भी चाहिए असिस्टेंट IT manager के लिए। एचआर की vacancy है जिसमें अनुभव चाहिए पोस्ट ग्रेजुएट या फिर ग्रेजुएशन के साथ में डिप्लोमा के साथ में। नेक्स्ट जो है अकाउंटेंट असिस्टेंट की जो vacancy है तो यहाँ कॉमर्स वाले कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अनुभव मांगा गया है। अभी फ्रेशर जो है कहाँ कहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं तो लाइब्रेरियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, करियर काउंसलर के लिए, स्पेशल एजुकेटर के लिए, योगा टीचर के लिए, एक्टिविटी टीचर्स के लिए, PRT, pre primary teachers, trained graduate teachers and post graduate teachers. यहाँ पर कोई भी अनुभव नहीं मांगा गया है। तो अभी मैं आप लोगों को बता दूं कि vacancy फिलहाल जो है रिलायंस फाउंडेशन स्कूल नवी मुंबई से है ये vacancy. पहले भी नोटिफिकेशन जारी किया गया था और दोबारा से जो है यहाँ पर आवेदन स्टार्ट हो गए हैं। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सैलरी बिल्कुल कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। सैलरी रिलायंस फाउंडेशन स्कूल की काफ़ी अच्छी रहती है टीचर्स की। सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग यहाँ सैलरी रहने वाली है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहेंगे तो आप लोगों को ईमेल करना होगा, यानी ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। ईमेल एड्रेस नीचे दिया हुआ है careers dot R F S K K at the rate R F S dot edu dot in. ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म अभी आप लोगों को दिखा दिया जाएगा और एड्रेस ये है Reliance foundation school, plot number 60 या 61, सेक्टर 14, नवी मुंबई 400709। ठीक है, अब चलिए देख लेते हैं यहाँ पर एडवर्टीजमेंट के ऊपर लिखा है to apply for staff position please click here, तो इस पर क्लिक करना है आप लोगों को। अब इस तरीके से जो है आपके सामने अप्लाई करने के लिए सबसे पहले जो है एंटर, यहाँ पर जो ये लिखा हुआ है H one V Q C N O, जो कैपिटल में है कैपिटल में डालें और जो कैपिटल में नहीं है शॉर्ट में है तो उनको शॉर्ट में डालें। ठीक है, तो यहाँ पर जो स्टार लगा हुआ है ये देखिए, जहां पर स्टार लगा हुआ है इन्हें आपको बिल्कुल भरना है, इनको इन कॉलम को बिल्कुल छोड़ना ही नहीं है। अगर आप इन कॉलम को छोड़ते हैं तो आपका फॉर्म सबमिट नहीं होता है। फीस बिल्कुल नहीं लग रही है। नेम डालना है, सब्जेक्ट डालना है, रेजिडेंस एड्रेस डालना है आपका, और जैसे सब्जेक्ट है सिलेक्ट, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका कौन सा सब्जेक्ट है तो वो सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, जैसे हिंदी है, हिंदी सिलेक्ट कर लिया। रेजिडेंस आपका बिल्कुल डालना है, आ, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं ये जरूर डालें। ठीक है, उसके बाद जो है आपकी जो है date ऑफ बर्थ डालनी है आपको। फिर आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, इंडियंस में बिल्कुल फिल है आप पहले से ही। मदर टंग आपकी जो है सिलेक्ट करनी है, आपकी मदर टंग कौन सी है, आसामीज, बंगाली, क्योंकि vacancy है मुंबई की। ठीक है, लेकिन इनके द्वारा जो है गुजरात में भी जो है स्कूल चलाए जा रहे हैं और कर्नाटक में भी हैं। ठीक है, और वेस्ट बंगाल में भी हैं, आसाम में भी हैं। तो आप जो है हिंदी चूज करेंगे। अगर कोई कैंडिडेट अदर स्टेट के हैं तो हिंदी क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है पोजीशन अप्लाइड फॉर, तो सिलेक्ट पर क्लिक करना है, टीचिंग स्टाफ के लिए है या नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए, किसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, जैसे टीचिंग स्टाफ के लिए। अदर इफ अदर, यहाँ पर कोई भी स्टार नहीं लगा हुआ है, इसको आप बिल्कुल ब्लैंक छोड़ दें। जेंडर आप सिलेक्ट कर लें, मेल या फीमेल। तो इसी तरीके से आप लोगों को पूरा फिल करना है। जहां पर स्टार नहीं लिखा है, जैसे इफ अदर, इफ अदर्स यहाँ लिखा हुआ है तो यहाँ आप नहीं भरेंगे तो भी चलेगा, लेकिन जहां पर स्टार हैं, जैसे ईमेल एड्रेस जो है आप लोगों को बिल्कुल इसी के द्वारा तो आप लोगों को सूचना दी जाएगी कि सिलेक्शन आपका हुआ है या नहीं। मोबाइल भी, मोबाइल नंबर भी डालना है और notice period, telephone number, photo upload, यहाँ पर जो है आपके जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, फोटो हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को चूज फाइल करके अपलोड कर देनी है। बस इतना सा ही फॉर्म है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। उसके बाद जो है लेफ्ट साइड में देखेंगे सबमिट, यहाँ सबमिट कर देना है, ठीक है। तो मेन वेबसाइट का लिंक बिल्कुल आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं, इच्छुक हैं और रिलायंस फाउंडेशन स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, बहुत सारे कैंडिडेट का पहले भी सिलेक्शन हुआ है, गुजरात साइड में बहुत सारे कैंडिडेट गए क्योंकि सैलरी काफ़ी अच्छी देते हैं और अनुभव नहीं मांग रहे हैं, कोई फीस भी नहीं लग रही है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.